नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Amrapali Sharma और मेरा आज का ये वीडियो पिछले अगले वीडियो से बिल्कुल अलग है, क्योंकि आज मैं एक नई एक्ट्रेस के बारे में बात कर रही हूं और थोड़ी गॉसिपी बात है। दोस्तों, Animal फिल्म में रणबीर कपूर के साथ बोल्ड इंटीमेट सीन्स देने के बाद से इस एक्ट्रेस की बहुत ही चर्चा है और इसका नाम है Tripti Dimri. हालांकि दोस्तों, ये हीरोइन उनतीस साल की है, यानी 29 इयर्स की है। जिस उम्र में एक्ट्रेसेस रिटायरमेंट लेती हैं या फिल्में छोड़ती हैं, उसमें इसका करियर बुलंदियों की तरफ बढ़ रहा है। तो उसके पास काफ़ी कम साल हैं इस हाइप को एनकैश करने के लिए। एक के बाद एक बड़े बैनर्स की फिल्में तृप्ति साइन कर रही है। कहा जा रहा है कि वो एक बिजनेसमैन
सैम मर्चेंट को डेट कर रही है।
और दोस्तों, उससे पहले ये anushkasharma के भाई को डेट कर रही थी।
anushkasharma ने अपना production house clean slate films अपने भाई कर्णेश के सुपुर्द कर रखा है। कर्णेश ने तृप्ति को लेकर दो फिल्में प्रोड्यूस की थीं, खाला और बुलबुल। इन दोनों ने इंस्टाग्राम पर पिछले साल जून में एक दूसरे को अनफॉलो कर दिया था, तभी इनकी ब्रेकअप की खबरें उड़ी।
लेकिन इसके अलावा बॉलीवुड के इनर सर्कल में चर्चा है कि Tripti Dimri का अफेयर एक बहुत बड़े प्रोड्यूसर से चल रहा है। तृप्ति को पहला ब्रेक मिला था श्रेयस तलपड़े की फिल्म पोस्टर बॉयज से, जिसमें वो श्रेयस के ऑपोजिट थी। फिर 2018 में लैला मजनू फिल्म की, 2020 में बुलबुल और 2022 में खाला नाम की फिल्म में काम किया। उसके अभिनय की क्रिटिक्स ने तारीफ की थी, लेकिन बॉलीवुड में अक्सर कई हीरोइंस को बोल्ड सीन देने के बाद ही मार्केट में हाइप मिलती है। और वैसे भी बॉलीवुड में बोल्ड और यंग एक्ट्रेस की जगह आजकल खाली थी। प्रियंका चोपड़ा, करीना कपूर तो जा चुकी हैं, कटरीना और दीपिका पुरानी हो चुकी हैं और सारा अली खान, जाह्नवी कपूर जैसी स्टार किड्स में वो बात नहीं है। तो लोग और बॉलीवुड फिल्म मेकर्स अब कोई ऐसा बोल्ड चेहरा चाहते थे जिसमें बोल्डनेस हो, फ्रेशनेस भी हो और अनुभव भी हो, और वो सब कुछ Tripti Dimri में नज़र आ रहा है। जैसा कि सरनेम से जाहिर है, तृप्ति के माता-पिता उत्तराखंड के गढ़वाल के हैं। उसने दिल्ली यूनिवर्सिटी से साइकोलॉजी में ग्रेजुएशन किया है और ये इंपॉर्टेंट बात है। पढ़ाई के बाद फिल्म एंड टेलीविज़न इंस्टीट्यूट से एक्टिंग की उसने ट्रेनिंग ली। Tripti Dimri के बारे में एक बहुत ही ख़ास बात है, इसलिए मैंने कहा कि उसकी ग्रेजुएशन खास बात है कि बॉलीवुड में अरसे बाद कोई ग्रेजुएट हीरोइन आई है। ज़्यादातर एक्ट्रेसेस तो सात या आठ क्लास पढ़ी हैं, बहुत से बहुत दसवीं और बारहवीं तक ही पढ़ी हैं। जैसे करिश्मा कपूर, करीना कपूर, इन दोनों ने दसवीं भी पास नहीं की थी, सातवीं आठवीं से ही स्कूल छोड़ दिया था। मिस वर्ल्ड ऐश्वर्या राय और मिस यूनिवर्स सुष्मिता सेन ने भी बारहवीं खत्म करने से पहले पढ़ाई छोड़ दी थी। यही हाल दीपिका का भी था, उसने भी इंटर से आगे कॉलेज नहीं देखा।
प्रियंका चोपड़ा बड़ी पढ़ी लिखी सुनाई पड़ती है, यानी साउंड करती है, मैं थोड़ा इंग्लिश से ट्रांसलेट करके बोल रही हूँ, लेकिन प्रियंका चोपड़ा ने भी बारहवीं तक ही पढ़ाई की है। उसने मुंबई के जय हिंद कॉलेज में एडमिशन ज़रूर लिया था, लेकिन मिस वर्ल्ड बनने के बाद वो कॉलेज नहीं गई, यानी वो भी अंडर ग्रेजुएट है। प्रियंका चोपड़ा की बहन परिणीति चोपड़ा ज़रूर पढ़ी लिखी है। उसने इंग्लैंड के मैनचेस्टर बिजनेस स्कूल से बिजनेस में ऑनर्स किया है। और दूसरी है सोहा अली खान। उसने फिल्मों में आने से पहले मार्केटिंग में एमबीए किया था। इसमें उसके बंगाली परिवार से होने का भी हाथ था और वो भी शर्मिला टैगोर की बेटी होने का। तो मेरा मतलब है कि तृप्ति ग्रेजुएट भी है, पढ़ी लिखी भी है। तो दोस्तों, Tripti Dimri की अगली रिलीज होने वाली फिल्म है मेरे महबूब मेरे सनम, जिसमें वो विक्की कौशल के ऑपोजिट दिखाई देगी। वो फिल्म करण जौहर के धर्मा प्रोडक्शन में डायरेक्टर आनंद तिवारी की फिल्म है। और इसके अलावा है संदीप वेंगा रेड्डी की Animal पार्क। बाकी तीनों फिल्में टी सीरीज यानी भूषण कुमार की फिल्में हैं। मुकेश भट्ट की आशिकी थ्री, राज शांडिल्य की विक्की और विद्या का वो वाला वीडियो, Animal के डायरेक्टर संदीप वेंगा की प्रभास के साथ अनाउंस हुई फिल्म स्पिरिट। और ये तो आप जानते ही होंगे कि Animal के को प्रोड्यूसर भी भूषण कुमार ही थे। दोस्तों, मैं कुछ नहीं कह रही हूँ, बस आपको फैक्ट्स बता रही हूँ। अंदाजे आप जो चाहे लगा लें। अगर इनमें से एक भी फिल्म चल गई तो तृप्ति बॉलीवुड की बड़ी हीरोइन बन जाएगी। बाय दोस्तों।